गुड मॉर्निंग बच्चों, good morning, very good morning. कैसे हो आप सभी? आ गए? चलो तो बाबू देखो, आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। आपको पता है कि आप लोग रोज़ पढ़ते हो सुबह सुबह सात बजकर पंद्रह मिनट से इस चैनल पर, सात बजे से PVR STUDY Allahabad channel पर, और उसी क्रम में हम लोग आगे बढ़ेंगे। और आपका साइंस का जो क्लास चल रहा था उसमें आगे पढ़ा जाएगा। आ गए जो भी बच्चे जुड़े हैं सभी को गुड मॉर्निंग। सभी से निवेदन है जल्दी से क्लास को लाइक कर दो बाबू, और दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलना, तुरंत करो इतना। Manoj Yadav ji good morning, Sachin Chaudhary, Akhilesh, Heena Sahu, Ajay gaming, Pramod Rajput, L S YouTube, Durgesh Kumar, Vipin, Roshan, Piyush Pathak, Baliram Kumar Yadav, Yashraj Singh, Navya Gupta, Devdas, Jitendra Mishra, Poonam Devi, Ravi Yadav, Sachin official, Piyush, सभी को बहुत बहुत थैंक यू जो आप लोग जुड़े हैं। ठीक है, चलो तो बच्चा जल्दी से क्लास को लाइक कर दो बाबू, आपकी जिम्मेदारी है ये। और उसके बाद अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पर, जहां भी हो सके फेसबुक पर क्लास को शेयर करके आओ बाबू, निवेदन है। देखो हंड्रेड प्लस बच्चे हो जाएं, बहुत मस्त क्लास होगी। ठीक है, चलो जल्दी करके आओ सभी, तुरंत करके आओ, देर ना करो। कुलदीप कुमार जी, हाँ बच्चा ठीक है, ठीक है, गुड मॉर्निंग बाबू, गुड मॉर्निंग, राम राम, वालेकुम सलाम, सभी को बहुत बहुत thank you. Pushkar Pandey ji good morning. Pushkar ji आप बहुत फ़ोन कॉल करते हो मैंने सुना है, हाँ क्यों भाई फ़ोन कॉल ना किया करो ज़्यादा ना, हर समय फ़ोन करोगे तो कौन उठाएगा। राहुल यादव, सभी बच्चे जल्दी से क्लास को लाइक करो बाबू। देखो मुझे पता है कौन कर रहा है कौन नहीं कर रहा है। बहुत से बच्चे हैं जो बोलते हैं लेकिन करते नहीं हैं, उन्हें लगता है कि हमें पता ही नहीं चलता है। मैं जान जाता हूँ तुम कर रहा कि नहीं कर रहा भाई। हाँ चलो तो बच्चा कल आपने पढ़ा था लाइव नंबर इलेवन, आज आपका लाइव नंबर ट्वेल्व है। तो बारहवां पार्ट में आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे। आ, पहले मुझे ये बताओ कल इसमें से कौन कौन आया था। अगर तुम कल आए थे बेटा तो बोलो यस, नहीं आए थे तो नो। कल की क्लास में आए थे ना सभी? हाँ कल हम लोगों ने पढ़ा था भैया, क्या पढ़ा था बाबू? कल हम लोगों ने वो पढ़ा था क्या क्या क्या, निलंबन। हाँ कल हम लोगों ने निलंबन पढ़ा था, निलंबन का गुण पढ़ा था, हाँ जिसे बोलते हैं सस्पेंशन। कल हम लोगों ने सस्पेंशन पढ़ा था।
तो सस्पेंशन को कर दो किनारे, नो सस्पेंशन। हाँ, आज हम लोग पढ़ेंगे कोलाइड। क्या पढ़ेंगे? कोलाइड। आपका दूसरा चैप्टर खत्म होने वाला है, जैसे ही खत्म हो जाएगा वैसे आपको PVR STUDY के Telegram channel पे पीडीएफ फाइल मिल जाएगा, इसका आपको नोट नहीं करना है, ठीक है। और Telegram channel ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम पर भी PVR STUDY ही नाम है। नहीं ज्वाइन करना पता है तो यूट्यूब पे सर्च करो PVR STUDY Telegram। क्या सर्च करोगे? PVR STUDY Telegram YouTube पे सर्च करो, वीडियो मिल जाएगा, उसे देख लेना, उसमें से तुम्हें सब समझ में आ जाएगा। तो बाबू चलो आगे बढ़ते हैं, देर ना करें अब बिल्कुल भी, तो अच्छा नहीं है, हाँ? ठीक है। चलो तो सभी बच्चे जल्दी से सेशन को लाइक कर दो, आगे बढ़ते हैं फिर हम लोग। ऐसे मज़ा नहीं आ रही बाबू, देखो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही। हाँ सभी का कमेंट दिख रहा है बेटा, ठीक है, सबका दिख रहा है। सचिन कमेंट दिख रहा है तुम्हारा, प्रतीक तुम्हारा भी दिख रहा है, ठीक है। No problem, no problem, no problem, सबके कमेंट आ रहे हैं। चलो तो हेडिंग डालो आप लोग कोलाइड, हेडिंग डालो कोलाइड। कोलाइड में देखो लिखो क्या करना है, समझो। आ, देखो जिनको पढ़ना है वो ध्यान से पढ़ाई पे ध्यान देंगे, कमेंट में ज़्यादा ध्यान नहीं देंगे, कमेंट बंद कर देंगे, ठीक है। कमेंट से कोई मतलब नहीं है। जिनको नहीं पढ़ना वो चैटिंग वेटिंग करें अपना, कोई मतलब नहीं है। देखो आपने इसके पहले पढ़ा है समांगी और विषमांगी मिश्रण, सभी पढ़े हो ना बेटा, पढ़े हो ना? होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस मिक्सचर पढ़े हो ना? होमोजीनियस क्या होता है, मैंने आपको पढ़ाया था कि जब कोई दो प्रकार के ऐसे मिश्रण हो जिनको आपस में मिला दिया जाए अगर, तो क्या हो जाता है, उन्हें आपस में मिलाया जाए तो पूरी तरह से मिल जाते हैं, उनमें अंतर नहीं जनाई पड़ता है, मतलब पूरी तरह से घुल मिल जाएं। अगर हम हिंदी भाषा में बात करें, मतलब आपको समझाने के लहजे में, तो इस तरह से है ना। तो ये हो गया बेटा क्या आपका समांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण में ऐसे समझ लो, मान लो जैसे आटे मिला देते हैं, आटे में आटा, हाँ आटे में आटा मिला दोगे तो क्या होगा भाई, आटा आटा एक में मिल जाएगा, मालूम ही नहीं चलेगा कहाँ चला गया। या फिर आप ऐसे समझ लो बेटा, वो क्या बोलते हैं, दूध में पानी मिला दो कुछ नहीं जनाई पड़ेगा, हाँ पानी में दूध मिला दो नहीं जनाई पड़ेगा, कुछ ना जनाई पड़ेगा। तो ये सब क्या है, समांगी मिश्रण है, मैंने पहले भी पढ़ाया है। आप वो ले लो, क्या बोलते हैं, कोई भी दो वस्तु एक जैसे ले लो, दो मान लो मैं ये दूध पानी सबसे अच्छा है, दूध पानी सबसे अच्छा उदाहरण है, ये समांगी मिश्रण है, ठीक है। लेकिन अगर आप देखते हो कोई अदर वस्तु, जैसे मान लो एक अलग बात करें ठोस में, चना और मटर आपस में मिलाओ तो मिल जाएगा क्या, कि ना दिखाई पड़े? हाँ नहीं दिखाई पड़ेगा ना बेटा, चना और मटर आपस में मिलाओगे दिखाई नहीं पड़ेगा ना, हाँ।
दिखाई पड़ेगा भैया, देख लो आपके घर में चना होगी, मटर भी होगी, हाँ, ग्राम एंड पी ये बोलते हैं ना, उनको आपस में मिलाओगे चना अलग दिखेगा, लाल लाल पीला पीला जो भी रहेगा, मटर सफ़ेद सफ़ेद अलग दिखेगी, एक में नहीं मिलेगा। लेकिन अगर तुम क्या करो, सरसों में सरसों मिला दो तो एक को दाना ना पहचान पाओगे कहाँ चली गई। हाँ, तो यानी दो पर ऐसी दो वस्तुएं जिनको आपस में मिला दो तो उनमें अंतर ना समझ में आए कहाँ चला गया, एकदम मिल गया, घुल मिल गया, वो क्या होता है आपका समांगी होता है। और जिनमें अंतर दिखाई देता है, अलग अलग दिखाई पड़ती है, वो भी समांगी होता है। ठीक है ना बच्चा, आगे चलें। किसी को कोई समस्या, कोई परेशानी नहीं ना, कोई हैरानी किसी को नहीं? चलो ठीक है, बहुत अच्छे। तो समांगी विषमांगी के जो गुण होते हैं उनके बीच की एक प्रॉपर्टी होती है बेटा, ठीक है। समांगी विषमांगी के बीच की भी एक प्रॉपर्टी होती है, जिसे मतलब जिस विलयन में या जिस पदार्थ में ये प्रॉपर्टी पाई जाती है वो कोलाइड कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? कोलाइड कहलाते हैं। परिभाषा सुनो, समांगी तथा विषमांगी यानी होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस, हम इसके बारे में बात कर रहे हैं, कोलाइड के बारे में। समांगी तथा विषमांगी मिश्रणों के बीच के गुण वाला एक मिश्रण जिसके कण, एक बार फिर से सुन लो, समांगी तथा विषमांगी मिश्रणों के बीच के गुण वाला, मतलब समांगी का भी ना गुण हो उसमें ना विषमांगी का हो, उसके बीच का कोई गुण हो, मतलब थोड़ा बहुत, ठीक है। आ, मिश्रण जिसके कण विलयन में समान रूप से, जिसके कण विलयन में समान रूप से फैले होते हैं वो कोलाइड विलयन कहलाता है। क्या कहलाता है? कोलाइड कहलाता है। जैसे इसका उदाहरण भी बताऊंगा, जैसे दूध हो गया, कुहासा हो गया, हाँ, आ, ये थोड़ा नया टाइप, मतलब अजीब टाइप का टॉपिक है, आपको थोड़ा मज़ा कम आएगा इसमें, हाँ, क्योंकि ये थोड़ा नया लग रहा है ना। पीयूष पाठक पढ़ लो बेटा, क्यों परेशान हो? हाँ, नरेश रोड तुम्हारी क्या समस्या बेटा? हाँ पढ़ लो। करण मीना, प्रिया शर्मा, ये जो पॉइंट है ना ये थोड़ा अजीब टाइप का है, मतलब बहुत कम इंटरेस्टेड है मुझे ऐसा लग रहा है, आप लोगों को भी मुझे भी, है ना। तो आगे क्या है, आगे देखो, हाँ ये विलयन कहलाते हैं, इन्हें कोलाइड निलंबन भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इन्हीं विलयन को कोलाइड निलंबन भी कहा जाता है। तो याद रखना, चाहे आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए कोलाइड क्या है या कोलाइड निलंबन क्या है, दोनों का मतलब एक होता है, ठीक है। परिभाषा लिख देना कि समांगी तथा विषमांगी मिश्रण के बीच के गुण वाला मिश्रण कोलाइड निलंबन या कोलाइड विलयन कहलाता है, ठीक है। आगे चलें, कोलाइड विलयन के कण निलंबन के कणों की अपेक्षा आकार में छोटे होते हैं। कोलाइड विलयन के जो कण हैं वो निलंबन क्या होता है कि आकार के, हाँ समझ रहे हो ना, कोलाइड विलयन के जो कण हैं वो निलंबन के कणों के अपेक्षा छोटे होते हैं, इस कारण से ये समांगी प्रतीत होते हैं, लेकिन वास्तव में ये समांगी होते नहीं हैं, ये भी समांगी होते हैं। उदाहरण के लिए जैसे आप ले सकते हो दूध हो गया, सेविंग क्रीम हो गया। सेविंग क्रीम जानते हो? अरे लोग दाढ़ी वाढ़ी बनाते नहीं लगा के ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के। अगर आप तो नहीं बनाते हो, आपके घर में भैया बनाते होंगे, पापा बनाते होंगे, हाँ मम्मी तो बनाएंगे नहीं, मम्मी की दाढ़ी होती नहीं है, हाँ भैया पापा बनाते होंगे तो तुम देखे होगे सेविंग क्रीम लगा के क्या करते हैं, ये साफ करते हैं ना, वही। तो सेविंग क्रीम भी क्या है, कोलाइड का एक उदाहरण है। जेल हो गया, जेल, जेल लगाते नहीं मुलायम करने के लिए, देखे हो ना आप लोग, सुने हो ना, सभी सुने हो कि नहीं पहले बताओ। मनोज सिंह बेटा पढ़ लो, हिमांशु वर्मा। अच्छा ये बताओ आप लोग क्लास को लाइक नहीं कर रहे हो यार, मज़ा नहीं आ रही। हम्म बाबू जल्दी से क्लास को लाइक करो ना यार, सभी बच्चे जल्दी से क्लास को लाइक कर दो, तुरंत देर ना करो, लाइक करके फटाफट अपने दोस्तों में शेयर करो, बहुत जल्दी करो फास्ट। चलो आ, क्लास जो है थोड़ा आप जल्दी करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि लेट हो जाता है, फिर टाइम बहुत कम बच पाता है। जल्दी करो भाई, ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार। हम्म देखो इसके बाद आगे हम पढ़ेंगे कोलाइड के गुणधर्म। क्या पढ़ेंगे? कोलाइड के गुणधर्म। इसको सुन लो, आ, इसमें आपको थोड़ा कम समझ में आएगा, इसका एक्सपेरिमेंट करवाया जाएगा तब अच्छा समझ में आएगा। एक्सपेरिमेंट भी हम करवा देंगे। देखो जितने भी एक्सपेरिमेंट करोगे उतने ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है ना बच्चा? आ, तो कोलाइड के गुणधर्म में क्या है? नंबर एक, कोलाइड एक विषमांगी मिश्रण है। पहला गुण है कोलाइड क्या है, एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है। दूसरा, कोलाइड के कण इतने बड़े होते हैं कि वह प्रकाश की किरणों को फैला देते हैं, जिससे प्रकाश का मार्ग जो है दृष्टिगोचर हो जाता है। कोलाइड विलयन को शांत छोड़ देने पर इसके कण तल पर नहीं बैठते हैं, अर्थात ये अस्थायी होते हैं। हम्म, जैसे ये ले लो दूध, दूध ले लो, अगर दूध को तुम रात भर रख देते हो कमरे में तो क्या सुबह उठते हो तो क्या उसमें नीचे तलहटी में कुछ बैठा रहता है बड़ा बड़ा का? नहीं बैठा रहता ना, क्योंकि दूध में कई प्रकार के तत्व होते हैं, जैसे देख लो प्रोटीन हो गया, हाँ, वसा हो गया, तो ये सब बैठ नहीं जाते हैं, अलग अलग निकल नहीं जाते हैं। अगला क्या है, कोलाइड के कणों को छानन विधि द्वारा अलग नहीं किया जा सकता है। यानी दूध को अगर तुम छानोगे तो उसमें से क्या निकलेगा भाई? अगर मक्खी वक्खी गिरी है, मिट्टी उट्टी खरपतवार तो निकलेगा, लेकिन कुछ गिरा ही नहीं तो क्या निकलेगा? कुछ नहीं निकलेगा। हाँ, कुछ नहीं निकलेगा। तो कोलाइड के जो कण हैं उन्हें छानने की विधि द्वारा पृथक नहीं किया जा सकता है, ये इसका अगला गुण हो गया। परंतु विशेष विधि, अपकेंद्रीकरण तकनीकी के द्वारा इन्हें अलग किया जा सकता है। कौन सी विधि? अपकेंद्रीकरण। देखो बेटा इसको देख लो यहाँ पे वर्ड, अभी इसका पीडीएफ मिल जाएगा Telegram channel पर, ठीक है। अपकेंद्रीकरण, इस विधि द्वारा इसे क्या किया जा सकता है? अलग किया जा सकता है। देखो अच्छा मुझे एक बात बताओ, इसमें से कौन-कौन देखा है वो दूध पेरने वाली मशीन? देखो जैसे सरसों पेराई करते हैं तो तेल निकलता है, वैसे डेयरी वेरी पे देखो दूध की पेराई करके उसमें से मलाई निकालते हैं, देखे हो कि नहीं? हाँ आदित्य बेटा पढ़ाई कर लो, हाँ पढ़ाई कर लो तो अच्छा है, फालतू किसी का नाम ना लो। कोई किसी का नाम लेके कमेंट नहीं करेगा, अन्यथा ब्लॉक कर देंगे, जान लो। अपना पढ़ो बस, किसी का नाम मत लो। और देखो और भी क्लास चलेगी आपकी, मैं आज एक क्लास और भी करवा देता हूँ, ऐसे सोच तो यही रहा हूँ। आपके आसपास डेयरी होगी तो आप देखे होंगे, शहरों में ज़्यादा होता है, गांव में कम होता है, क्योंकि गांव के लोग के घर में खुद ही दूध होता है। शहर में लोग खरीद के लाते हैं, क्योंकि शहर में लोगों के फैट होता है, मोटापा होता है, पेट निकलता है, तो फैट उसमें से निकाल लिया जाता है, क्रीम निकाल लिया जाता है, तो दूध का जो है कुछ बचे हुए अंश मिलते हैं। आदित्य बेटा तुम्हारे ऊपर मेरी नज़र है अब। हम्म तो ये क्या हो गया आपका, ये कोलाइड का गुण हो गया, ठीक है। तो कोलाइड के उदाहरण भी आप पढ़ लिए हो। तो बच्चा इसके बाद में हम थोड़ा सा आप लोगों को रिवीजन मतलब क्वेश्चन पूछ लें क्या, बताओ सही रहेगा कि नहीं? देखो जो भी चीज़ पढ़ाया जाए उसे रिवाइज ज़रूर करो। इसके आगे क्या है आप लोग कोई बताएगा? किताब लिए हो कि नहीं आप लोग? किताब लिए हो? हाँ, कोलाइड के बाद अगला जो टॉपिक है वो क्या है भाई? हम्म देखो मेरे पास आज बुक नहीं है। हम्म अब हम आप लोगों से क्वेश्चन पूछेंगे आगे, देखो आगे मालूम होना चाहिए क्या है ना। आ, अब मुझे ये बताओ आप लोग, आपने सुना होगा वो क्या बोलते हैं, आ, कैल्शियम सुना होगा कि कैल्शियम की कमी से बीमारी हो जाती है ना। तो कैल्शियम का जो परमाणु क्रमांक है वो कितना होता है? जल्दी बताओ सभी बच्चे, कैल्शियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? हाँ, इसी तरह से अगर हम बात करें वो ऑक्सीजन का, तो ऑक्सीजन का सूत्र क्या होता है भाई? ये सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, ठीक है, ये सबको पता होना चाहिए।
आयुष का राय हर समय कोई कॉल नहीं उठाता, दस बजे के बाद कॉल करो उठेगा, ठीक है, दस बजे के बाद करो उठेगा। हाँ हाँ ठीक है। प्रमोद कमेंट आ रहा बच्चा, आपके कमेंट आ रहे हैं। इसके बाद इसमें सारा प्रयोग करने वाला है, एक्सपेरिमेंट है, पढ़ने वाला क्या है मैं देख लेता हूँ। भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन है, ठीक है। इसके बाद क्या है बच्चा, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन जो पढ़ने वाला है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। सुनो, फिजिकल एंड केमिकल चेंजिंग जो है, इसको तो मैं इंग्लिश अपने से बना रहा हूँ फिलहाल, इंग्लिश तो मुझे नहीं पता है। हाँ सुनो, हाँ ठीक है, बहुत अच्छे। अगला टॉपिक डालो आप लोग, ये हो गया भौतिक और रासायनिक परिवर्तन। देखो बहुत तरह के परिवर्तन होते हैं हम लोग की ज़िंदगी में, बोलो होते हैं ना, तो बहुत ही ध्यान से समझो, मज़ेदार टॉपिक है ये, इंटरेस्टेड है। देखो बच्चा, कोई भी जैसे मान लो लड़का पैदा होता है, हाँ जैसे मान लो आप पैदा हुए थे, छोटे थे, क्वां क्वां कर रहे थे, हम भी वैसे ही थे, तो फिर हम लोग धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं ना, बोलने लगते हैं, चलने लगते हैं, हाँ खाना पीना खाने लगते हैं, नहाने धोने लगते हैं, बड़े हो जाते हैं। तो ये भी क्या है, एक प्रकार का परिवर्तन हुआ ना, यानी हमारे शरीर के अंग बढ़ गए, हम लोग बड़े हो गए, समझदार हो गए, ये क्या एक प्रकार का परिवर्तन ही समझो। हम्म? तो ये बताओ, क्या ये परिवर्तन कुछ दिन के लिए है? क्या ये चेंजिंग सिर्फ कुछ दिन के लिए है कि आज बड़े हो गए हो, खाना पीना खा रहे हो, घूम रहे हो, नहा धो रहे हो, कल फिर उतने बड़े हो जाओगे? बताओ ऐसा होता है क्या? हाँ? क्या ऐसा होता है कि कोई बच्चा आज बड़ा हो गया कल फिर छोटा हो जाए? हेडिंग लिखो भौतिक परिवर्तन। ऐसा नहीं होता है ना, ऐसा नहीं होता है। जो एक बार बड़ा हो गया वो बड़ा हो गया, वो छोटा नहीं होता है। मतलब एक बार जो बच्चा था वो जवान हो गया तो वो अब लड़का नहीं होगा, बुढ़ा जाएगा भले। तो ये एक प्रकार का परिवर्तन हो गया। परिवर्तन मैं आपको समझा रहा हूँ, ध्यान से सुनो बेटा। हाँ, इसके अलावा क्या है, हाँ सबका कमेंट मुझे दिख रहा है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, ओके, ठीक ठीक है। देखो मैं इसमें कुछ चीज़ें पढ़ूंगा, आप उन्हें ध्यान से सुनो, इसमें से बहुत कुछ आपको निकल के आएगा जो समझने वाला है। आप ध्यान से सुनो सभी। पिछले अध्याय में हमने परिवर्तन के भौतिक गुणों के बारे में अध्ययन किया है। ऐसे गुण जिनका हम अवलोकन एवं वर्णन कर सकते हैं, जैसे कि रंग, कठोरता, दृढ़ता, बहाव, घनत्व, द्रवणांक तथा क्वथनांक, यानी melting point and boiling point इसका मतलब है, इत्यादि को भौतिक गुण कहा जाता है या फिर भौतिक परिवर्तन कहा जाता है, ऐसे समझ लो। हम्म, समझ रहे हो ना? मतलब जिनका रंग, कठोरता, दृढ़ता, बहाव और घनत्व, द्रवणांक और क्वथनांक, ये सब क्या होते हैं बच्चा? भौतिक परिवर्तन होते हैं। जैसे ये समझ लो आ, कि हम क्या हैं, आज काले काले दिख रहे हैं। हम्म, अच्छा तो हम काले नहीं हैं, मान लो एक मिनट के लिए कि हम काले काले दिख रहे हैं, तो ये क्या है बेटा, हम काले काले दिख रहे हैं, ठीक है, तुम्हें काला काला दिख रहा हूँ, लेकिन ये समझ लो कि कल हमने क्या किया, बहुत सारा पाउडर क्रीम लोप लिया, हाँ पोत लिया खूब बढ़िया सफ़ेद सफ़ेद, अब कल हम बहुत गोरे गोरे दिखने लगे, तो ये क्या हुआ, हमारा रंग थोड़ा सा बदला हुआ दिख रहा है ना तुम्हें, हम्म दिख रहा है ना? ये भौतिक परिवर्तन हुआ। ये क्या है, भौतिक परिवर्तन है। आजकल दुनिया भौतिक परिवर्तन के पीछे ही भाग रही है, समझ रहे हो ना? तो हम क्या कहना चाहते हैं, लड़कियों को देखोगे, हाँ अंकल तो को तो छोड़ दो, अंकल तो वैसे भी मुंह नहीं धुलते हैं, आंटी लोग को देख लो, बढ़िया बढ़िया सज धज के घूमते रहते हैं, तो वो सब क्या भौतिक परिवर्तन है। शाम को जाएंगे घर, हाँ मुंह धुलेंगे, किसी को रियल में देखना, जब वो सुबह सो के उठे तब देखो उसका थोबड़ा कैसे दिखता है, समझ रहे हो ना? क्योंकि रात भर में सब लो हो जाता जो लगा रहता है। आ, और दूसरा उदाहरण समझो, जैसे मान लो हम ये शर्ट पहने हैं सफ़ेद सफ़ेद कलर का, हाँ सफ़ेद सफ़ेद कलर का हम एक मान लो शर्ट पहने हैं, और मान लो होली आ गई, हाँ होली पे भाभी जी लाई हमारी रंग घोल करके एक बाल्टी डाल दी, तो क्या होगा बताओ? हमारा जो शर्ट है वो सफ़ेद से बदल के क्या हो जाएगा भाई, उस कलर का हो जाएगा जिस कलर का रंग डाला गया था। आप कौन सा कलर का रंग भाभी जी डाली है वो तो उन्हीं से पूछना पड़ेगा, हाँ या तो रेड रेड हो जाएगा या ग्रीन हो जाएगा, जो भी है। हाँ, तो ये क्या है, एक भौतिक परिवर्तन है। क्यों भौतिक परिवर्तन है? मान लो कि भैया हमारे दो ही भाभी हैं, अरे तुम ही जान लो, तुम्हारे ही, जैसे इसमें देखो पंकज के मान लो, हाँ, या रोशन कुमार के मान लो, तो छोटकी भाभी ला के भैया लाल वाला रंग डाल दी, शर्ट लाल हो गया। हाँ, कुछ देर बाद बड़की भाभी आई, उनका भी नंबर आया, नहीं हम नहीं डालेंगे का, बोला ये हरा वाला रंग डाल दी, तो शर्ट का कलर क्या होगा? एक बार तो लाल पड़ा था, एक बार उसके ऊपर दूसरा कलर पड़ा, तो फिर ना तो लाल रहेगा ना हरा रहेगा, इसका कलर कुछ और हो जाएगा ना, यानी बदल रहा है फटाफट। बोलो बदल रहा है कि नहीं, कलर बदल रहा है शर्ट का ना। लेकिन ये बताओ, अगर बच्चा तुम पढ़ रहे हो कक्षा दस में या नौ में, और तुम्हारी उम्र है कितना, सोलह से सत्रह साल मान लो, या पंद्रह सोलह साल है, पंद्रह सोलह साल है। अब मान लो होली में तुम्हारे दोस्तों ने तुम्हें रंग लगाया, हाँ, या तुम्हारी भाभी ने तुम्हारे ऊपर रंग डाला, तो क्या रंग डालने से तुम पच्चीस साल के हो जाओगे? मतलब बड़े हो जाओगे क्या, मोटे तगड़े हो जाओगे? नहीं हो पाओगे ना। क्यों? क्योंकि ये भौतिक परिवर्तन नहीं है, ये क्षण भर में नहीं बदल सकता। भौतिक परिवर्तन वो है जिसमें क्या होता बच्चा, रंग बदल सकता है जल्दी से जल्दी, दृढ़ता बदल सकती है, घनत्व बदल सकता है। घनत्व बदल सकता है मतलब जान रहे हो, डेंस, आ, इसको डेंसिटी बोलते हैं ना वही, हाँ जो भी है, हाँ, द्रवणांक तथा क्वथनांक बदल सकता है। इन्हीं को क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन कहते हैं। क्या कहते हैं, भौतिक परिवर्तन कहते हैं। सचिन बेटा पढ़ोगे कि नहीं तुम? हाँ, सचिन को ब्लॉक करो भाई, सचिन को ब्लॉक करो, ये इतना नालायक पता नहीं कहाँ से आ गया कमीना ये, चल निकल यहाँ से भाग। सुनो तो जैसे मान लो अगर हम घनत्व की बात करें, हम्म, वो सुने हो कि नहीं, गरीबी में आटा गीला, सुने हो? आ, जैसे मान लो कि भैया रोटी बनाने जा रहे हो आप, हाँ रोटी बनाने जा रहे हो, रोटी के लिए क्या करते हो, पहले आटा गूंजते हो, आटा में पानी डाल के सानते हो, तो जब आटा गूंजते हो तो क्या होता है भाई, लुगदी टाइप का बन जाता है गीला गीला ना। उसमें क्या करते हैं, अरे इतना पानी मत डालो कि गीला गीला बन जाए, उसे रोटी नहीं बनेगी, फिर भारत का नक्शा वाली रोटी भी नहीं बनेगी, सीधी तो बात छोड़ो। तो मान लो आटा गूंद लिए भाई, सान गूंज लिए, तो वो क्या बन गया, रोटी बनाने के लिए तैयार हो गया। हाँ, लेकिन छुटकौआ आ गया, उनमें एक गिलास और पानी डाल दिया।
छोटकौआ मतलब कोई ना कोई नया प्रोडक्ट घर में रहता है छोटा सा, जो घूमता टालता रहता है अक्सर, है ना। तो वो पानी डाल दिया तो क्या होगा? अब आटे का जो एक प्रकार से अगर बात करें आपको समझाने के लिए मोटा मोटा, तो उसका क्या होगा भाई, वो थोड़ा गीला हो गया, हाँ गीला हो गया ना, तो एक प्रकार ये कहो कि उसका घनत्व तो क्या हुआ, कम हो गया, हाँ। तो फिर क्या होगा, उसको फिर से गूंथना पड़ेगा, फिर वो गीला हो जाएगा यानी कम हो गया, उसमें फिर आपने इतना आटा डाल दिया तो फिर क्या हुआ, फिर बढ़ गया, हाँ। तो ये बढ़ता घटता रहता है, समझ रहे हो ना। ये क्या है, ये बढ़ता घटता रहता है, इसी को क्या बोलते हैं, भौतिक परिवर्तन बोलते हैं। जैसे मैंने सबसे अच्छा मेकअप वाला बताया, आप मेकअप वाला समझ लो, सबसे अच्छा रहेगा भौतिक परिवर्तन में। आ, इसके अलावा भौतिक परिवर्तन में बच्चा वो ले सकते हो, आ, क्या होता है वो, क्या बोलते हैं उसे, आ, एक मिनट, भौतिक परिवर्तन में वो, हाँ, मोमबत्ती देखे हो सभी। मोम जब जलती है बेटा तब क्या होता है, जब मोम जलती है तब क्या होता है जानते हो, मोमबत्ती जलती है तो पिघल जाती है, हाँ पिघल जाती है। पिघल करके क्या होता है भाई, मोम पिघलेगी तो लाइट जलती उसमें से उष्मा वगैरह निकलती है ना। तो आप देखियो मोम नीचे इकट्ठा होती जाती पिघल पिघल के ना बच्चा, हाँ पिघल पिघल के नीचे इकट्ठा होती जाती है ना। तो बेटा जब मोमबत्ती पिघल पिघल के नीचे इकट्ठा होती, जो मोम इकट्ठा हो जाती है, उससे दोबारा से मोमबत्ती बनाई जा सकती है कि नहीं? हाँ बनाई जा सकती है कि नहीं? हम्म दूसरा बर्फ देखियो, आइस, जब बर्फ पिघलती है तो क्या बनता है, पानी बनता है। तो ये बताओ क्या पानी से दोबारा बर्फ बन सकती है कि नहीं? पानी से दोबारा से बर्फ बन सकती है कि नहीं? बन सकती है ना बेटा। तो देखो यहाँ समझो, यहाँ समझो, जैसे मान लो बर्फ है, हाँ बर्फ है, ये बन गया क्या, पानी बन गया। और फिर बच्चा क्या है, पानी से फिर से बर्फ बन गया, तो ये क्या कहलाता है, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। क्या कहलाता है बेटा, भौतिक परिवर्तन कहलाता है। ठीक है, करण मीना पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो, अच्छा रहेगा। हाँ ठीक है। नाव्या गुप्ता साइंस का एक और क्लास करा दीजिए भाई, साइंस का ही तो क्लास चल रहा है। हाँ समझो, बर्फ से पानी बन सकता है, पानी से बर्फ बन सकता है, ये सही है। लेकिन एक मिनट के लिए सोचो बेटा, देखो जिनको समझना है उनके लिए बहुत मस्त क्लास है ये, ये समझाया जा रहा है, हाँ यहाँ पे समझाया जा रहा है। लेकिन तुम अगर समझो कि यहाँ पे कुछ मिल नहीं रहा है तो यहाँ कुछ प्रसाद नहीं मिलने वाला, समझो। ये बताओ बच्चा, दूध देखे हो सभी, मिल्क, दूध से दही बनती है ना, तो ये बताओ सभी, क्या दही से कभी दूध बना सकते हो? बताओ हाँ या नहीं, बोलो हाँ या नहीं। अब मैं कमेंट स्लो कर दिया हूँ, ब्लॉक करूँगा धीरे धीरे, पढ़ना पढ़ लो, नहीं पढ़ना भग जाए यहाँ से। हाँ क्यों भाई परेशान करके रखा है। दूध से दही बन सकता है, दही से दूध बनेगा कि नहीं? बोलो सभी जल्दी से, हाँ या नहीं, हाँ या नहीं बोलो। हाँ बन सकता है ना बेटा? नहीं बनेगा। देखो दूध से दही बन सकता है, लेकिन दही से दूध नहीं बनेगा बच्चा। हम्म दही से दूध नहीं बनेगा बेटा, ठीक है। शिवम कुमार, वर्तिका श्रीवास्तव, करण मीना, ठीक है, सरोज, वेरी गुड। तो समझ रहे हो ना? तो जो बर्फ से पानी बन रहा, पानी से बर्फ बन रहा बेटा, ये है आपका भौतिक परिवर्तन। क्या है ये? भौतिक परिवर्तन। हाँ, और जो दूध से दही बन गया, अब दही से दूध ये पॉसिबल नहीं है, दही से दूध नहीं बनेगा बच्चा। तो ये क्या है? ये है रासायनिक, रासायनिक परिवर्तन। मतलब वो परिवर्तन जो रिवर्स में हो सके, हाँ, वो परिवर्तन जो रिवर्स में हो सके वो भौतिक परिवर्तन कहलाता है, लेकिन जो ऐसा नहीं हो सकता है वो रासायनिक परिवर्तन कहलाता है। बस इसी को तुम्हें याद करके रखना है, समझ के चलना है बस, बाकी बहुत कुछ नहीं है। ठीक है ना बेटा? तो समझ गए ना आप लोग? तो बताओ यस, सभी समझ गए ना? समझ गए? तो ये सारी चीज़ें आपको आनी चाहिए, पता होनी चाहिए। मुस्कान जी समझ में आया? आकाश कुमार, अंशिका सरोज, प्रीति विश्वकर्मा, अंशु, रोशन प्रजापति, राहुल यादव, BLP music Rajasthani, Pushpalata. तो ये समझ में आया बेटा? ये था आपका भौतिक परिवर्तन और रासायनिक परिवर्तन। अभी आठ बजे से आपका कक्षा दस वालों का क्लास है, हाई स्कूल वालों का, इस वजह से मुझे ये क्लास यहीं पे बंद करनी पड़ेगी। छोटी चल रही है आज क्लास, आ, मुझे पता है, लेकिन हमारी कोशिश होगी कि आपकी क्लास जो है बड़ी की जाए। और जिस चैनल पे हम सूचना देते हैं PVR STUDY इलाहाबाद वाले पे, आ, उस पर आप लोग, क्या बताऊं मैं, सुनो, जिनको भी पढ़ना है रोज़ वो एक काम करें, जिनको भी रोज़ पढ़ना बेटा वो Telegram channel ज्वाइन करें, ठीक है। उस पर सारी लिंक भेज दी जाती है। आप क्या करो, टेलीग्राम एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करो और उस पर PVR STUDY वर्ड लिख के सर्च करो, मिल जाएगा, ठीक है ना भैया? समझ रहे हो ना बाबू आकाश कुमार? हाँ, और एक चीज़ सुन लो, अगर आप नहीं जानते हो कि टेलीग्राम क्या है, कैसे ज्वाइन करें, तो उसके लिए यूट्यूब पे लिख के सर्च करो, क्या लिख के या बोल के सर्च कर लो टेलीग्राम PVR STUDY, तो तुम्हें तुरंत वीडियो मिल जाएगा। ठीक है, टेलीग्राम PVR STUDY लिख के सर्च कर लोगे यूट्यूब पे, तुम्हें तुरंत वीडियो मिल जाएगा। उस वीडियो में सब बताया गया है कैसे ज्वाइन करना है, कैसे क्या होता है। इसमें पीडीएफ फाइल भी भेजी जाती है। साइंस का जैसे चैप्टर खत्म होगा इसमें पीडीएफ भेज दिया जाएगा। ठीक है, समझ रहे हो ना बच्चा? जैसे साइंस का ख़त्म होगा वैसे इसमें पीडीएफ भेज दिया जाएगा, आप लोग पढ़ सकते हो इसमें आराम से, नोट्स भी मिलता है। PVR STUDY S T U D Y. ठीक है, तो भैया बाबू आज का सेशन यहीं पे बंद करते हैं। आप लोग क्लास को शेयर जरूर करना। प्रांजल कुमार पांडे इंग्लिश का बहुत जल्दी स्टार्ट हो रहा है, टीचर से मैंने बात किया है, आपका इंग्लिश का क्लास बहुत जल्दी शुरू होगा। आप बस थोड़ा सा वेट कर लो बाबू, ठीक है, थोड़ा सा वेट कर लो बस, थोड़ा सा। चलो फिर आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। जय हिंद बच्चों। क्लास को शेयर जरूर करना यार, जिससे बड़ी क्लास हो सके, दो दो घंटे की, हाँ ठीक है, शेयर करना। और हाँ, रात के नौ बजे से इस चैनल पर रिवीजन भी होता है, आप लोग याद रखना, रात नौ बजे से आपको मैथ या साइंस कुछ ना कुछ रिवाइज करवाया जाएगा, आना जरूर रात नौ बजे। हाँ।